2021 पेश हो गया है, इसमें छत्तीसगढ़ को क्या मिला, छत्तीसगढ़ को क्या फायदे और नुकसान हुए, इसको लेकर छत्तीसगढ़ के पूर्व सीएम डॉक्टर रमन सिंह ने बंसल न्यूज से बातचीत की है। आइए आपको सुनाते हैं।
तो आज aam Budget आ गया है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ पूर्व मुख्यमंत्री रमन सिंह जी हैं। सर, वैसे तो पूरे देश के लिए बजट है, लेकिन छत्तीसगढ़ के लिहाज से देखें क्या आपको फायदेमंद नजर आता है इसमें?
छत्तीसगढ़ के लिए जैसे हमारी प्राथमिकता क्या है, आम आदमी को स्वच्छ पेयजल की व्यवस्था करना। तो आप देख रहे होंगे शहरी जल मिशन के लिए 2.87 लाख करोड़ का प्रावधान है, जिसमें 4,378 नगरीय निकाय को पानी मिलेगा। आज 7,000 करोड़ का प्रोजेक्ट छत्तीसगढ़ में चल रहा है। बाकी भी नगरीय निकाय को शुद्ध पेयजल मिले, इसके लिए प्रावधान रखा गया है। ये धीरे धीरे पूरे छत्तीसगढ़ के उन नगरीय निकायों को घर घर पानी शहर में और ग्रामीण क्षेत्र में मिले, उसके प्रावधान के तहत किया गया है। स्वास्थ्य के लिए जब 2.86 करोड़ का प्रावधान हेल्थ के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए किया गया है, 35,000 कोविड के लिए किया गया है, आर एन डी फैसिलिटी बढ़ाने के लिए किया गया है, तो इसका सीधा लाभ छत्तीसगढ़ जैसे राज्य को मिलेगा। और उसके साथ ही जगह जब पूंजीगत व्यय में पैंतीस दशमलव चौंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत व्यय होता है, तो इसका शेयर जब 41% शेयर हमको मिलता है तो छत्तीसगढ़ का हिस्सा भी बढ़ेगा और वो छत्तीसगढ़ के लिए लाभ रहेगा। 1 करोड़ बहनों को उज्ज्वला में नए गैस कनेक्शन मिलना है तो छत्तीसगढ़ को सीधा सीधा लाभ मिलेगा। 16,50,000 रुपया किसानों को यदि टैक्स के रूप में मिल रहा है तो इसका भी सीधा लाभ उन किसानों को मिलेगा जो टैक्स के रूप में, हाँ, जो कर्ज लेकर अपनी खेती बाड़ी करते हैं।
विपक्ष का आरोप है कि पूंजीपतियों, कॉरपोरेट का बजट है, मिडिल क्लास को कुछ नहीं मिला, पेट्रोल डीजल की कीमतें फिर बढ़ जाएंगी।
कहाँ से उद्योगपतियों के लिए कोई टैक्स में कोई छूट दी गई है क्या टाटा बिरला को? ये विशुद्ध रूप से गांव, गरीब और किसान और उनके हित में लिया गया निर्णय है और किसानों के लिए बजट है।
तो छत्तीसगढ़ को काफ़ी कुछ मिलेगा, चाहे रोड की बात कर ले, स्वास्थ्य की बात कर ले, और विपक्ष के आरोपों को सिरे से नकारा है पूर्व मुख्यमंत्री ने। कैमरामैन योगेश के साथ अभिषेक शुक्ल, बंसल न्यूज़, रायपुर।